Hello friends, welcome to Yash classes. Friends, आज हम पढ़ने वाले हैं भारतीय संविधान के दो महत्वपूर्ण टॉपिक को, जो कि है प्रधानमंत्री एवं मंत्रिमंडल। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर इससे देखिएगा ताकि आपके आगामी परीक्षाओं में यहाँ से प्रश्न आए तो आप उसे अच्छे से सॉल्व कर सकें। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दें। आज की क्लास शुरू करते हैं। भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति साहब करते हैं। अगला है, संविधान के किस अनुच्छेद में प्रधानमंत्री का उल्लेख किया गया है? तो अनुच्छेद चौहत्तर में प्रधानमंत्री का उल्लेख किया गया है। और अनुच्छेद पचहत्तर में क्या कहा गया है? अनुच्छेद पचहत्तर में है कि प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का वास्तविक हेड होगा। अगला है, नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होते हैं। और नीति आयोग का जो अध्यक्ष है वो तो प्रधानमंत्री होते हैं। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो श्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं। और उपाध्यक्ष कौन है? उपाध्यक्ष की बात करें तो सुमन बेरी जी उपाध्यक्ष है वर्तमान में। मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है? तो श्री परमेश्वरन अय्यर जी जो हैं मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं इसके। और नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या होता है? तो नीति आयोग का फुल फॉर्म नोट कर लीजिएगा, national institution for transforming India होता है। तो नीति आयोग का जो फुल फॉर्म है वो काफ़ी बार परीक्षाओं में पूछा गया है, इसलिए ये महत्वपूर्ण हो जाता है। और एक इसकी जो संकल्पना है वो कब आई थी या फिर कब पारित किया गया था, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, संघीय मंत्रिमंडल की बैठक का सभापति कौन होता है? संघीय मंत्रिमंडल की बैठक का सभापति प्रधानमंत्री होता है, जो कि आपका सही आंसर हो जाएगा। प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना होता है? तो प्रधानमंत्री का कार्यकाल जो है वो पाँच वर्ष का होता है। प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन थे? तो प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र कौन से प्रधानमंत्री ने सर्वप्रथम दिया था? तो मोरारजी देसाई ने सर्वप्रथम मंत्री सॉरी प्रधानमंत्री के पद से त्यागपत्र दिया था। कौन से प्रधानमंत्री सबसे अधिक समय तक प्रधानमंत्री रहे? तो कौन से प्रधानमंत्री थे ये तो आपको पता ही होगा कि जवाहरलाल नेहरू जी जो जो थे वो काफ़ी लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहे थे। तो कब से कब तक थे? तो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ चौंसठ तक जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री रहे।
प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? क्योंकि लोकसभा से ही प्रधानमंत्री का चुनाव होता है और लोकसभा की नियुक्ति के लिए, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए 25 वर्ष की आयु आवश्यक है, इसलिए प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम 25 वर्ष की आयु आवश्यक है। संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में लागू हुई? तो संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम ब्रिटेन में लागू हुई थी और यहीं से ही भारत में संसदीय शासन प्रणाली लिया गया है। भारतीय संविधान के अनुसार तथ्यात्मक संप्रभुता किसमें निहित होती है? तो प्रधानमंत्री में निहित होती है। प्रधानमंत्री जो होता है वो कार्यपालिका का वास्तविक हेड होता है। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू जी थे। अभी तक कितने प्रधानमंत्रियों की मृत्यु अपने पद पर रहते हुए हो गई थी? मतलब ऐसे कौन से तीन प्रधानमंत्री थे जिनकी मृत्यु उनके पद पर जब वो थे तभी हो गई थी? तो तीन प्रधानमंत्री की जो है मृत्यु उनके पद पर रहते हुए ही हो गई थी। अगला है प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री एवं श्रीमती इंदिरा गांधी की मृत्यु कब हुई थी? तो इनके कार्यकाल के दौरान हुई थी। उपर्युक्त प्रश्नों में आपने देखा कितने प्रधानमंत्री की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हो गई थी? तीन प्रधानमंत्री की हो गई थी। तो अब ये प्रश्न है कि जवाहरलाल नेहरू और लाल बहादुर शास्त्री और श्रीमती इंदिरा गांधी जी की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान ही हो गई थी। प्रधानमंत्री को पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो प्रधानमंत्री को पद एवं गोपनीयता की शपथ राष्ट्रपति जी दिलाते हैं। और अगर प्रधानमंत्री को अपना त्याग पत्र देना हुआ तो वो किसे देगा? तो राष्ट्रपति को देगा। किस प्रधानमंत्री ने एक बार अपने पद से हटने के बाद दोबारा पद संभाला था? तो कौन सी प्रधानमंत्री थी वो? इंदिरा गांधी जी थी। ये अप, अपने पद से एक बार हट गई थी तो इन्होंने इस पद को दोबारा सुशोभित किया था। तो पहली बार इंदिरा गांधी जी कब से कब तक प्रधानमंत्री रही थी? तो प्रथम बार जब ये प्रधानमंत्री रही थी तो उन्नीस से 1977 तक रही थी। इसके बाद इन्होंने दूसरी बार जब पद संभाला तो 1980 से उन्नीस सौ चौरासी तक इनका कार्यकाल था। जवाहरलाल नेहरू के बाद भारत के प्रधानमंत्री कौन बने? तो जवाहरलाल नेहरू के बाद गुलजारी लाल नंदा सर जो थे वो भारत के प्रधानमंत्री बने थे।
संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति किसके पास होती है? तो वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति प्रधानमंत्री के पास होती है, जो कि सही आंसर हो जाएगा। सबसे कम आयु के बने प्रधानमंत्री कौन थे? सबसे कम आयु के प्रधानमंत्री कौन थे? तो राजीव गांधी जी थे। ये सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री बने थे। लोकसभा में बहुमत दल का नेता कौन होता है? तो लोकसभा में बहुमत दल का नेता प्रधानमंत्री होता है, जो कि सही आंसर हो जाएगा। किस प्रधानमंत्री की नियुक्ति के समय वे किसी सदन के सदस्य नहीं थे? तो ऐसे कौन से प्रधानमंत्री थे जिन, जो उनकी नियुक्ति हुई थी एज अ प्रधानमंत्री, तब वो किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे? तो पी वी नरसिंह राव जो जी जी थे, वो किसी भी सदन के सदस्य नहीं थे जब वो प्रधानमंत्री बने थे। कौन से प्रधानमंत्री अपनी नियुक्ति के समय विधानसभा के सदस्य थे या विधानसभा के सदस्य थे? तो एच डी देवगौड़ा साहब जो थे वो अपनी नियुक्ति के समय विधानसभा के सदस्य थे, जो कि आपका सही आंसर हो जाएगा। कौन से प्रधानमंत्री एक भी दिन संसद नहीं गए? ये प्रश्न काफ़ी पूछा जाता है कि कौन से प्रधानमंत्री थे जो कभी संसद नहीं गए? तो चौधरी चरण सिंह जी जो थे वो एज अ प्रधानमंत्री कभी संसद नहीं गए। यथार्थ कार्यपालिका की समस्त सत्ता किसमें निहित होती है? तो यथार्थ कार्यपालिका सॉरी यथार्थ कार्यपालिका की जो समस्त सत्ता है वो मंत्रिपरिषद में निहित होती है, जो कि सही आंसर हो जाएगा। संघीय मंत्रिपरिषद के मंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो संघीय मंत्रिपरिषद के जो मंत्री हैं वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। भारत में किसी भी सदन का सदस्य बने बिना कोई भी व्यक्ति मंत्री पद पर कितने दिनों तक रह सकता है? तो छः माह तक रह सकता है। कोई भी व्यक्ति जो है वो छः माह तक रह सकता है। अर्थात है कि कोई भी व्यक्ति अगर संसद का सदस्य बन गया है तो उसको छः माह के अंदर वहाँ की सदस्यता लेनी होगी, अर्थात उसे वहाँ से उसमें उसको अमान्य मान लिया जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद में मंत्रिपरिषद की नियुक्ति व पदच्युति का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद पचहत्तर में, जो कि आपका सही आंसर हो जाएगा। मंत्रिमंडल का गठन कौन करता है? तो मंत्री मंत्रिमंडल का जो गठन है वो कोई केंद्रीय मंत्री करते हैं। केंद्रीय मंत्री को आप कैबिनेट मंत्री भी कह सकते हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम कानूनी मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम कानूनी मंत्री doctor B R Ambedkar ji थे। कौन सा प्रस्ताव संसद में मंत्रिपरिषद रख सकती है? तो कौन सा प्रस्ताव है जो मंत्रिपरिषद रख सकती है संसद में? विश्वास प्रस्ताव जो है वो संसद में मंत्रिपरिषद रख सकती है।
मंत्रिपरिषद के सदस्यों को गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो मंत्रिपरिषद के सदस्यों को गोपनीयता की शपथ राष्ट्रपति साहब दिलाते हैं। भारत के मंत्रिपरिषद में अधिकतम सदस्य कहाँ से लिए जाते हैं? तो अधिकतम अधिकतम सदस्य कहाँ से लिए जाते हैं? तो अधिकतम सदस्य लोकसभा से लिए जाते हैं, जो कि आपका सही आंसर हो जाएगा। स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रतिरक्षा गृह मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रति, प्रथम प्रतिरक्षा गृह मंत्री कौन थे? सरदार पटेल जी थे, या सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब जी जो थे वो प्रथम गृह मंत्री थे। इसी के साथ भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो इंदिरा गांधी जी जो थी वो भारत की प्रथम महिला प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी। स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? तो जॉन मथाई साहब जो थे वो स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री थे। क्या राज्यसभा का सदस्य मंत्रिपरिषद का सदस्य बन सकता है? तो बिल्कुल बन सकता है, राज्यसभा का सदस्य मंत्रिपरिषद का सदस्य बन सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा हाँ। संघ की कार्यपालिका का वास्तविक प्रमुख कौन होता है? ये प्रश्न मैंने अभी हम मैंने आगे पढ़ाया, तो क्या हो जाएगा कि वास्तविक प्रमुख कौन हो जाता है? प्रधानमंत्री हो जाते हैं। संसद तथा कार्यपालिका दोनों पर कौन नियंत्रण करता है? तो संसद और कार्यपालिका पर प्रधानमंत्री सर, सर नियंत्रण करते हैं। अगला देखते हैं, अगला क्या है? संविधान के किस अनुच्छेद में प्रधानमंत्री का उल्लेख किया गया है? तो अनुच्छेद चौहत्तर में प्रधानमंत्री का उल्लेख किया गया है। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। लोक निर्वाचित लोकसभा का नेता कौन होता है? तो लोक निर्वाचित लोकसभा का नेता प्रधानमंत्री होता है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति के संबंध में संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति के संबंध में अनुच्छेद पिचहत्तर के एक में इसका उल्लेख किया गया है। सैद्धांतिक रूप से प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के किस अधिकार के अंतर्गत आती है? तो किस अधिकार के अंतर्गत आती है? व्यक्तिगत अधिकार के अंतर्गत आती है। अगला है, संसदीय प्रणाली का सरकार, सॉरी, संसदीय प्रणाली की सरकार में किसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया जा सकता है? तो किसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया जा सकता है? बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री नियुक्त किया जा सकता है। प्रधानमंत्री की मंत्रणा से बनी मंत्रिपरिषद किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है? तो किस अनुच्छेद के प्रति होती है? अनुच्छेद पचहत्तर के तीन के प्रति जो है लोकसभा के प्रति मंत्रिपरिषद उत्तरदायी होती है।
संसद का सॉरी संसद की सदस्यता प्राप्त किए बिना कितने माह तक प्रधानमंत्री पद पर रहा जा सकता है? तो छः माह तक रहा जा सकता है। छः माह को अंदर आपको किसी न किसी सभा की किसी न किसी सदन की सदस्यता ग्रहण करनी होगी। लोकसभा में किस दल को बहुमत प्राप्त न होने पर कौन स्वविवेक से निर्णय ले सकता है? तो राष्ट्रपति जो है वो इसका निर्णय ले सकता है कि लोकसभा में अगर किसी भी दल को बहुमत प्राप्त नहीं है तो किस दल को वह, किस दल को वो बहुमत में ला करके उसको क्रियान्वित कर सकता है और किसे प्रधानमंत्री बनाएगा। भारत के राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री की नियुक्ति में कब स्वविवेक से निर्णय लेना पड़ा? तो सत्रह सौ नवासी में भारत के राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री की नियुक्ति में स्वयं से स्वविवेक से उसका निर्णय लेना पड़ा था। सत्रह सौ नवासी में किसकी सरकार अल्पमत में आ गई थी? तो मोरारजी देसाई की सरकार जो है वो अल्पमत में आ गई थी। सत्रह सौ नवासी में राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री पद से किसे नियुक्त करना पड़ा था जो बहुमत दल का नेता नहीं था? तो किसे नियुक्त करना पड़ा था? चौधरी चरण सिंह, जो कि ये कभी भी संसद नहीं गए। ऐसे कौन प्रधानमंत्री थे जिन्होंने लोकसभा में विश्वास का मत प्राप्त करने के पहले ही त्यागपत्र दे दिया था? तो ऐसे कौन से प्रधानमंत्री थे? तो चौधरी चरण सिंह जी थे और अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। ऐसे कौन प्रधानमंत्री थे जिन्होंने विश्वास मत प्राप्त करने में असफल रहने के कारण त्यागपत्र दिया था? तो विश्वनाथ प्रताप सिंह और एच डी देवगौड़ा जी ने यह त्यागपत्र दिया था। अगला है, मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो मंत्रिमंडल की बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री साहब करते हैं, जो कि सही आंसर हो जाएगा। अगला है, उप प्रधानमंत्री पद को सुशोभित करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो उप प्रधानमंत्री पद को सुशोभित करने वाले प्रथम व्यक्ति सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे। इन्होंने उप प्रधानमंत्री पद को प्रथम बार सुशोभित किया था। 2002 में अटल बिहारी वाजपेयी ने उप प्रधानमंत्री का दायित्व किसे सौंपा था? तो 2002 में अटल बिहारी वाजपेयी ने उप प्रधानमंत्री का पद जो है वो लाल कृष्ण आडवाणी साहब को सौंपा था।
जिन मंत्रियों के पास वित्त, गृह, कृषि, उद्योग, विदेश, रक्षा, रेलवे, सूचना प्रसारण जैसे महत्वपूर्ण विभाग होते हैं, वे क्या कहलाते हैं? तो उन्हें क्या बोलते हैं? कैबिनेट मंत्री कहते हैं। जिनके, जिन मंत्रियों के पास ये विभाग होते हैं उन्हें हम कैबिनेट मंत्री कहते हैं। जिसमें कौन-कौन से विभाग हैं? गृह, कृषि, उद्योग, विदेश, रक्षा, रेलवे, सूचना आदि। दूसरी श्रेणी के मंत्री कौन होते हैं? तो दूसरी श्रेणी के मंत्री जो हैं वो राज्य मंत्री होते हैं। अनुच्छेद 75 के दो के अनुसार मंत्री किसके प्रसाद पर्यंत होते हैं या मंत्री किसके प्रसाद पर्यंत होते हैं? तो प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत होते हैं। देश के लिए विधि नीतियों का निर्माण कौन करता है? तो देश के लिए विधि नीतियों का निर्माण मंत्रिपरिषद करती है। विपक्ष के नेता अगला टॉपिक है, तो इसमें इसके भी कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। राज्यसभा में विपक्ष का प्रथम नेता कौन था? तो कमलापति त्रिपाठी जी जो थे वो राज्यसभा में विपक्ष दल के प्रथम नेता थे। सर्वप्रथम किस व्यक्ति को लोकसभा में विपक्षी दल का नेता चुना गया? तो वाई बी चौहान को सर्वप्रथम लोकसभा में विपक्षी दल का नेता चुना गया था। लोकसभा में विरोधी दल के नेता के रूप में मान्यता देने के लिए उसके दल के कितने सदस्यों का बहुमत आवश्यक है? तो उसके दल के कितने सदस्यों का बहुमत आवश्यक है? कुल सदस्यों का एक बटे दस दस या फिर कुल सदस्यों का दस परसेंट। अगर आपको हमारी क्लासेस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।